हेलो फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही आसान और घर में बनने वाला पिज़्ज़ा जो आपको रेस्टोरेंट का स्वाद भी भुला देगा। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं अपना पिज़्ज़ा। तो पहले हम सबसे पहले इसका डो बना लेते हैं। डो की तैयारी करते हैं। ये देखिए, मैंने एक कटोरी के करीब मैदा लिया है और इसमें थोड़ा सा टेस्ट के अनुसार नमक और थोड़ा सा मैंने बेकिंग पाउडर डाला है इसमें और थोड़ी सी चीनी और एक चम्मच मैंने इसमें रिफाइंड डाल दिया है और इसे गुनगुने पानी से हमें अच्छे से गूंद लेना है। हम इसका डो हमें बिल्कुल ही सॉफ्ट तैयार करना है, जैसे कि हम रोटी बनाते हैं उससे, उसके जैसा ही हमें डो तैयार कर लेना है। देखिए, इसे अच्छे से गूंद लीजिए। इसे गूंदने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन इसका डो बहुत ही अच्छे से गूंद जाता है। हल्का सा तेल लगाइए इस पर और फिर इसे फिर से दोबारा से गूंदना स्टार्ट कीजिए, जब तक कि ये बहुत ही फ्लफ़ी ना हो जाए। और अब इसे कुछ देर के लिए ढक के रख दीजिए ताकि हमारा जो डो है अच्छे से बढ़िया से तैयार हो जाए। अब इसकी लोई बनाइए और इसका थोड़ा थोड़ा मोटा बेल लीजिए। हमें रोटी की शेप में ही बेलना है इसे गोल, लेकिन हमें इसे थोड़ा मोटा बेलना है और फिर हमें इसे कांटे से इसमें ऐसे कट कर देना है ताकि हमारी ये रोटी की तरह ना फूले। और अब हमें इसे सेकना है। ज़्यादा ध्यान हमें इसके सेकने पर ही देना है क्योंकि हमें इसे रोटी की तरह से नहीं सेकना है। और बिल्कुल ही लो आंच पे आपको इसके डाल देना है। भारी तली वाली कढ़ाई लीजिए या कोई भी तवा और इसे ढक करके रख दीजिए। आपको आंच बहुत धीमी रखनी है, बिल्कुल भी तेज़ आंच नहीं होनी चाहिए। एक तरफ से जब हमारा ये सिक जाएगा तो हमें इसे हल्का सा दूसरी तरफ से भी सेक लेना है। और देखिए, अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये हमारा पिज़्ज़ा बेस घर पर ही तैयार हो जाएगा, जो कि हम मार्केट से ख़रीद के लाते हैं। और अब हम इसे फटाफट से बना सकते हैं क्योंकि जब हमारा पिज़्ज़ा बेस घर पे ही तैयार हो जाएगा। ये देखिए कितना बढ़िया पिज़्ज़ा बेस बना है मेरा। देखिए कितना मोटा बनाया है मैंने, थोड़ा रोटी से थोड़ा मोटा है। और ये हमारा पिज़्ज़ा बेस बनके तैयार है। अब हम बना लेते हैं इसका सॉस। डाला है मैंने इसमें 10 से 15 लहसुन की कलियाँ बारीक कटी हुई और इसे अच्छे से थोड़े से तेल में फ्राई कर लीजिए। हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बहुत ही हल्का सा फ्राई करना है। और ये मैंने दो बड़े प्याज लिए हैं और इन्हें भी हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। ओवर कुक नहीं करना है इनको, बस थोड़ा सा ही पकाना है हमें। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और चिली फ्लेक्स डाल लेंगे हम और इसे अच्छे से चला देंगे। अगर आपको थोड़ी ज़्यादा चटपटा चाहिए तो आप थोड़ी ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने इसमें बहुत ही कम डाली है क्योंकि मैं यह पिज़्ज़ा मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो बच्चों को कम ही मिर्च पसंद होती है, तो इसलिए मैंने इसमें बहुत ही कम मिर्च डाली है।
इसे अच्छे से ऐसे ही चला दीजिए ताकि हमारे अच्छे से लहसुन और प्याज अच्छे से पक जाए। और मैंने इसमें तीन बड़े टमाटर बड़े बड़े पीस करके डाल दीजिए आप। इसे नहीं, ये तो पक जाएँगे इसमें, फिर हमें इसका पेस्ट ही बनाना है। अब इसमें हम नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अनुसार। नमक मैंने पहले भी थोड़ा सा डाला था, मैंने थोड़ा सा फिर बाद में डाल दिया है नमक। और अब हमें इसे इस सॉस को जब तक के पकाना है जब तक कि हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। और अब हम इसमें ऑरिगेनो डाल देंगे। ऑरिगेनो से ही इस चटनी में पिज्जे चटनी का सॉस का टेस्ट आ जाएगा। इसमें मैंने एक चम्मच के करीब ऑरिगेनो डाल दिया है। और अब इसे आप, अभी हमारा सॉस पक के तैयार है। अब इसे आप ठंडा कर लीजिए अच्छे से। जब ये ठंडा हो जाए तो अब हमें इसका बहुत ही स्मूथली सा पेस्ट बना लेना है। इसे आप ठंडा होने के बाद ही इसका पेस्ट बनाएँ। ये देखिए हमारा पिज़्ज़ा सॉस बनके तैयार है। तो चलिए अब हम पिज़्ज़े की फिलिंग बना लेते हैं। आपको जो भी सब्जियां पसंद हो, आपके बच्चे जो भी सब्जियां पसंद करते हो वो आप उसमें डाल सकते हैं। मैंने इसमें टमाटर और शिमला मिर्च और प्याज का ही इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो इसमें जो भी सब्जियां आपको अच्छी हो या आपके घर में जो भी अवेलेबल हो आप उन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं। अब एक चम्मच मैंने इसमें रिफाइंड डाला है और अब मैं हल्का सा इन्हें प्याज को पका लेती हूँ। और अब मैंने इसमें शिमला मिर्च डाल दी है, इसे भी मैं थोड़ा सा हल्का सा एक दो मिनट के लिए पका लेती हूँ। हमें बहुत ही हल्का सा इन्हें पकाना है, इनका क्रंचीपन रहना चाहिए, मतलब हल्की सी क्रंची क्रंची सब्जियाँ रहनी चाहिए क्योंकि पिज़्ज़े में उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और लास्ट में हमें डालने हैं टमाटर और एक दो मिनट ही चलाइए हाँ, क्योंकि हमें इसे ओवर कुक नहीं करना है। और इसमें डालिए पिज़्ज़ा ओरिगेनो दो चम्मच के करीब और डालिए टेस्ट के अनुसार नमक, क्योंकि हमारे बेस में भी नमक है और हमारे सॉस में भी नमक है, तो आप अपनी सब्जियों के अनुसार इसमें नमक डालिए और इसे अच्छा से चला दीजिए। एक दो सेकंड के लिए इसे ऐसे ही पकाते रहिए। ये हमारी सब्जियां भी ऊपर की फीलिंग तैयार है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं अब अपना पिज़्ज़ा। और सबसे पहले हमने रखा है पैन में पिज़्ज़ा बेस अपना। आप चाहे तो इसे तवे पर, कढ़ाई पर कैसे भी फटाफट से बना सकते हैं। और इस पर दो चम्मच के करीब पिज़्ज़ा सॉस अच्छे से फैला दीजिए। और इस पर जो हमने अपनी सब्जियां, जो हमारी सब्जियां तैयार हैं, उन सब्जियों को भी हम इस पे ही डाल देंगे। देखिए क्रंची क्रंची सी सब्जियां जो भी पसंद हो वो आप इस पर डाल सकते हैं। शिमला मिर्च तो ज़रूर डालिए क्योंकि पिज़्ज़े में शिमला मिर्च का तो टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और अब हम इसमें डालते हैं काफ़ी सारा चीज़, चाहे तो आप कोई सा भी चीज़ इस्तेमाल करते हैं, कर सकते हैं, मोज़रेला चीज़, या तो मैंने सादा ही चीज़ इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो इसमें मोज़रेला चीज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ऐसे काफ़ी सारा चीज़ डालकर आप इसको आप ढक कर रखिए पाँच से दस मिनट के लिए, बहुत ही धीमी आंच पर, ताकि हमारा पिज़्ज़े में जो हमने चीज़ डाली है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए और हमारा पिज़्ज़ा नीचे से बहुत ही कुरकुरा और बढ़िया बनके तैयार है। और देखिए अब ये हमारा पिज़्ज़ा बनके तैयार है। और अब डालते हैं हम इस पर थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो और लीजिए बनके तैयार है फटाफट आपका घर पर ही पिज़्ज़ा। ज़्यादा झंझट भी नहीं है, आप इसे फटाफट से बना सकते हैं। एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा दोस्तों। अगर मेरी यह पिज़्ज़े की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।